एक माह का दिल उसके बेटे में बसता है पल्विदाली है और तेरा दिल तुम चाहकर भी कभी वहां तक ने पहुच पाओगे ब्लिस मेरे नूरे निकाह आपके गुस्से का कहर पुरी दुनिया पर बरस रहा है लेकिन मैं आपको यू परेशान नहीं देख सकती मेरे नूरे निकाह आपके दिल को सुकोन मिले इसलिए मैं आपको कुछ दिखाना चाहती हूँ मेरे नूरे निकाह मैंने वो जगह ढून ली है जहाँ आपके मताबिक हमों तीन मिनार बनाएंगे जिससे वो साथवे आयाम का दरवासा खोलेगा और उस दरवासे से आप उरी काइनात पर राज कर पाएंगे मेरे नूरे निकाह इनसान सजदा करेगा आपका और वरिष्टे आपके आगे सड़ चुकाएंगे मेरे नूरे निकाह उस रोशन दिल के बिना जो अबाली के पास है ये ख्वाइश सिर्फ बेख्वाइश है मेरे नूरे निकाह आपकी हर खायश को पूरी कर यही मेरी तमन्ना है मेरे नूरे निकाह मेरे नूरे निकाह अगर आपकी रू को मैं इस दुनिया मेला सकती हो तो यह रोशन दिल कुछ भी नहीं है मेरे लिए आपके लिए मेरे नूरे निकाह यह सिमसिम कुछ भी कर सकती है आप बस यकीन रखिये मुझ पर क्योंकि आपकी मुहबब और यकीन यही मेरी ताकत है मेरे नूरे निकाह सिमसिम मेरा ये खाला दिल और तूसरा वो रोशन दिल जिस दिन ये दोनों एक हो जाएंगे उस दिन ये काइनात मेरी मुठी में होगी और तब मैं बनुगा इस काइनात का खुदा आपकी महबद हासिल करने के लिए मैं कुछ भी करूगी मेरे खुदा खैर मक्दम ये हमारा जहाँ है बड़ा ही सुन्दर है पर इसकी खास बात ये है कि बिना हमारी मर्जी के यहाँ पे कोई दाखिल हो ही नहीं सकता और तुम यहाँ पे आगे हो और ये बात हमें कुछ खास अच्छी नहीं लगी किस मकसद से आये हो यहाँ पे बेवजा यहां से गुजर रहा था तो सुचा तुम्हारा हुनाराज मालू बेवजा कि यह बेवकूफी महेंगी पड़ सकती है अब जो इनसान साथ समंदर पार कर चुका है जो इनसान साथो दुनियाओं का सफर कर चुका है काइनात के सबसे मुश्किल साथ सवालों के जवाब जिसने खोज लिये हैं उसका हुनर आजमाना थोड़ा महेंगा पड़ सिटता है और ऐसे इनसान के सामने शम्शीर नहीं निकालते हैं सर जुकाते होंगे तुमारे या पे मेरे याँ तुम्हारे जैसों के सर काटते हैं तुम जहां से भी आये हो तुम्हें वहाँ पे किसे ने सिखाये नहीं तमीज क्या होती है लहजा क्या होता है क्या करें क्याओने अब तुम मेरे जहां में आए बोट बोट तमीज त उसे खानी होगी हम वह वो सूर है नियते परवार नहीं करते जो जाबाज होते हैं वो जुबानी तलवार नहीं चलाते और इस दुनिया में जो जुबान चलाना जानता है उसे हात्यार की कभी जरूरती नहीं पड़ती बस बहुत हुआ बहुत बुरूर है ना इस आत्म को अपने आप पर और मैं इसे छोड़ूंगा नहीं तुम जिन्दा तो होना रोष्णी खुदा ने साथ दिनों में पूरी काइनात परादी थी और आप हैं ये आप से एक बलत्स नहीं का जा जा रहाएं आप आप मुझसे आप में तक्वी में अब बता भी दीजे कहां है आपका बेटा हम हम सबरकरे बलिस मेरा पेटा बहुत चल्दाएगा मुझे दिये गए फर जखम का बत्ला लेने इस बाहर वो तेरी मौत बनकर आएगा मौत मौत इस काइनात के होने वाले खुदा से उची आवाज में बात नहीं करते रोशनी आखे नीचे करो और सर जुकाओ मेरे नूरे निगा के आगे सर जुकाओ मेरे ने ने कहाँ सर जुकाओ मेरे ने ने कहाँ सर जुकाओ मैने सिर्फ वाकताकतों की बात किया किसी शेतान के आगे मेरा सिर नहीं जुगेगा रोश्टी मेरी आपा मेरी बहन को मैं अच्छे से जानता कयामात तक भी कुछ नहीं बोलेगी कुछ नहीं मेरे नूरे निकाह आप फिक्र मत कीजी मेरे नूरे निकाह अली तक पहुचने का कोई न कोई रास्ता में जरूर निकाल लूगी यह आपकी सिमसिम का वादा है आपसे जो कुछ भी करना है जल्दी करना होगा वक्त बहुत कम है हमारे पस मैं जानता हूं तेरे इस काम को कौन अज़ाम तर पहुचा सकता है तुमने मुझे बचाया क्यों? वसूल है जब तक दुश्मन को जान नहीं लेते दुश्मन को मौत तक नहीं लेते वसूल पहजीब इतनी बड़ी बड़ी बाते करते हूं हो कौन तुम जुलांग आया साथो दुनियाओं की खाई बाइजजद उसे कहते हैं हातिम धाई किससे सुने थे तुमारे तब लगा था कि कोई अफसाना है पर तुम तो सच में हो हम्, यह कुछ भी नहीं है तुम्हारा क्या अफसाना है कौना तुम? इसकी दोस्ती की मिसाले पहुचती हैं काबल से काबा उससे प्यार से सब बुलाते हैं अले बाबा, अले बाबा बहुत को रहा ना मुझसे प्यार से बिलाने के उमेद रखना ना दोस्ती के जैसी तुमारी मरसे अले याख को अले याख याख बहुत करते हुआ हुआ रसना बहुत अले प्यूद याख याव झाल झाल तुम्हारी तस्वीर मेरी अम्मी के साथ कैसे है? हमने पूछा तुम्हारी तस्वीर हमारी अम्मी के साथ कैसे है? कैसे? हमारी नहीं मेरी अम्मी हमारी तक तक तो अली अहात्यम के दुनिया में पहुच चुगा होगा नेरे दूनों बेते एक साथ होगे अली और हातिम अज कह गिया है दुबारों मत तेना हम है अम्मी के बेटे है समझे है वो बेटे है इस पर उन्हें नाज है वो बेटा जिन से वो सबस्दाद अप्यार करती है वो बेटा जिसे उन्होंने इतना काबिल बनाया कि वो हातिम बन सके हातिम भाई समझे तुझे क्या लगा था कि तुझ भी बखवास करता रहेगा और मैं सुनता रहूँगा रोश्णी और मुस्तफा का सिर्फ एक ही बेटा है अली यानि की मैं अली बाबा तुम हो अली बाबा मुस्तफा के बेटे अली बाबा तुम वही अली बाबा हो जिसने शंग्रीला से तलिसमान जुराया था तुम वही अली बाबा हो जिसकी वजह से आज इबलिस फिर से जिन्दा है बिल्कुल सही जगे बनाये हो अब तुम्हारी सजा मैं मकर्रार करूँगा जिसकी अली बाबा जिसकी अली बाबा मैं तुम्हारी अली बाबा कर दोaff ambди को को समय अभगार अपनाले मんだ नभया हुआ तर्भार भ्राद कर दोला में तढ़ार उर्टू है कि अर्वार्ट है कारा टा स्यर्डा्ट अशार आज हैं तर्वार ने दो 25 fårचाई さ संब्सक्रा आए कार्फा ए अली अब आप ये मत कहिएगा कि आप भी अम्मी को जानते हैं रौशनी हमारे परिवार की तरह है इसकी अम्मी आपका परिवार ये आप लोग जो भी खेल खेल रहे हैं देखें आपस में खेलिए पर फिलहाल मेरे पास वक्त बहुत कम है मुझे यासे निकलना होगा यहां से बाहर जाकर तुम अपने मुश्किलात को बढ़ाओगे अली बाहर के दुनिया तुम्हारे लिए महफूस नहीं है सला के लिए बहुत बहुत शुक्रिया पर मैं अपनी हिफाज़त खुद कर सकता हूं फिलहाल परवाज में मेरे अपनों को मेरी ज़रूरत है इसलिए मुझे फॉरान निकलना होगा वहाँ परवाज में मेरे अपने में मरचीन और मेरे बच्चे ना जाने किस हाल में होंगे और यहां यह रही सादा मुझे फिलाल यहां से निकलना होगा परवाज पहुचने का रास्ता मुझे खोजना होगा हातिम तुम ही अली को यहाँ वापस लेकर आ सकते हो जाओ उसे यहाँ वापस लेकर आओ मुझे माफ किजी बाबा इस मगरूर इंसान के हिपासद हम नहीं करेंगे नाम करना चाहते हैं इस सी अली की वज़े से उस इबलिस से चुक कर हम हिना रहेना पड़ रहा है हम से यह नहीं होगा हातिम ये मत भूलो सिर्फ रोशनी ही किसी को हमारी दुनिया में भेज सकती है अगर उसने किसी को हमारी दुनिया में भेजा है तो उसके पीछे जरूर कोई वजय होगी क्या तुम अपनी अम्मी की बात को टालोगे हातिम अली को यह भीजनी की पीछे अम्मी का कोई मकसुद तो जरूर है हम इसकी वजय जानने होगी और इसके लिए अली को यह रोपना ही पड़ेगा उसके लिए खेर बात को यह रोपना है